नमस्ते सर खुसरो रजत और कैसे हो कैसे चल लए यह तुम्हारी अंग्रेजी की प्रेक्टिस बढ़िया सर आपने तो सब समझ से आए ही सुल जा दी है अब सर अच्छा समझ में आ रहा है आज मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि क्यूं लोगों को इंगलिस सीखने में परशानी होती है और उसको कैसे दूर किया जा सकता है बहुत बढ़िया सर प्लीज यही की कौन है यहाँ पर देखो यहाँ पर हमें न तो सेंटेंस में सबजेक्ट और सारी चीजे जो है उपलब्द नहीं है लेकिन जो हमें पढ़ाया जाता है उसके अंसार जो चीजे बोलनी होती है लेकिन हम साधारण भासा में हूँ इस या हू से भी काम चला सकते हैं कुछ जगह पर जिस तरह से हम हिंदी भासा का यूज करते हैं अगर उसी तरह इंगलिस बोले तो बहुत ही आसान हो जाता है जब हम कहते हैं कि यह एक किताब है तो हम वहाँ दिस का यूज करते हैं लेकिन अगर वही किताब दूरी पर रहता है तो हम उसको दाट से यूज करते हैं और जब कई किताबे नजदीक होती हैं तो वहां हम दीज का प्रयोग करते हैं और कई किताबे अगर दूर पे है तो दोस का तो जब दिस और दैट का यूज़ करते हैं तो वहां हम इस यूज़ करते हैं इस सिंगलर है में प्रयोग होता है वहीं जब दीज या दोस का प्रयो तो दोस इस तरह का प्रियोग करो फिर आगे की चीजे फिर सिखाई जाएंगे थांक यू सर